हेलो प्यारे विदार्तियों स्माकेड में क्यूटूब चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है I hope कि आप सभी सवस्त होंगे मस्त होंगे और अच्छे से अपनी पड़ाई कर रहे होंगे और वर्क बुक भी अच्छे से काम कर रहे होंगे आज हम बात करते हैं RKSM BK के पर्थम योगातमक आंकलन की यानि आपका जो RKSM BK का जो पर्थम योगातमक आंकलन हिंदी का जो होने वाला है कक्षा चार की बात कर रहे हैं और विश्य है हिंदी जो अभी आपका होने वाला है उसकी चर्चा कर रहे हैं किस तरीके का आपके पास पेपर आएगा किस तरीके का पैटर्म रहेगा किस तरीके को अपने को कुछनों को बरना है सबसे पहले लिखा है नाम तो यहाँ पे अपना क्या लिखना है अपने को नाम लिखना है जैसे आपका नाम है प्रेम तो यहाँ पे अपना नाम लिखना है यहाँ पे रोल नमबर लिखने है अगर आपने भी तक चैनल को सस्क्राइब नहीं किया तो पले चैनल को सस्क्राइ इसमें कटोरी सब्च के सारी अक्सरों आपको देखना है यह यहां निकोड़ किस में किसमें एड़े वाले क्समें टो टोकर्य सवर कोरी में सारे सण करदेक्रاتी में ते पर दिखायागया आदम्य को यह यह देखो यानि बेल है इसके पास हल जोत रहे तो क्या है यह यानि किसान है तो अपना उत्र हो जाएगा किसान नेक्स्ट है चितर के लिए सब्द चुने यानि यह क्या दिखाई देरा आपको यानि आम है सेब है पपिता है केला है तो देखो एक पूरा पपिता है और एक कटा हुआ है आदा है तो यह जाएगा पपिता है अगला है उस जानवर को चुने जिसके सिर पर सींग है और घास खा जाता है यानि घास खाता है तो बताओ कौन सा है जिसके सींग भी है और घास खाता है ये देखो ये रहा है फिर है वह सब चुने जिसका पहला अकसर चितर में दिखाएगी वस्तू के अकसर के समान है रखना है कि क्या पूछा जा रहा है और क्या हम बता रहे हैं वाक्य को सही तरीके से पूरा करने के लिए उचित विकलब चुने मेरे भाई ने अपने गोड़े एक छोटा अस्तबल बनाया तो मेरे भाई ने अपने गोड़े के लिए एक छोटा अस्तबल बनाया तो जाएग इनमें से कौन सा विकलब पूरा वाक्य है अरुन कर रहा है, मेगा सो रही है वरुन ला रहा है, स्वेता बना रही है तो इसमें क्या बना रही है पता नहीं चल रहा है अरुन क्या कर रहा है पता नहीं चल रहा है वरुन क्या ला रहा है पता नहीं चल रहा है लेकिन इसमें एक पता चल रहा है मेगा सो रही है उस सब्द को चुने जिसका पहला अक्षर चित्र के समान पहला अक्षर भी है यानि जैसे ये है बकरी यानि बै तो ये देखो बगुले में बै ये अपना उत्र हो जाएगा फिर उस अक्षर को चुने जो चित्र के नाम को पूरा करता है ये देखो क्या है गमला है तो गय मैं और ला जाएगा तो ला उत्र हो जाएगा अपना ला सही सब्द चुनकर वाक्या को पूरा करें मेरी दादी बिना लाठी के मेरी दादी बिना लाठी के क्या नहीं कर सकती चल नहीं सकती तो चल उत्तर हो जाएगा अपना फिर एक कहानी को पढ़कर निची दिएगे चार परसनों के उत्तर दे एक चिंटी और एक कबुतर बहुत अच्छे मितर थे एक दिन चिंटी नदी के किनारे खेल रही थी तभी वे फिसल कर नदी में गिर गई कबुतर ने अपनी मितर को डूपते वे देखा उसे बचाने के लिए कबुतर ने एक पत्ती नदी में फेंकी चिंटी ने उस पत्ती को पकड़ा और उस पर चड़ गई इस तरह चिंटी की जान बच गई चिंटी नदी में कैसे गिर गई अब आपको बताना है जो चिंटी है वो नदी में कैसे गिरी थी तो आपको इस में पता है एक दिन चंटी कहाँ पहे यनि किनारे पर खिखेल रही थी ओर वहया तभी वह फिशल कर नदी में जिर गई यनि कैसे गिरी फिशल कर तो इसका उपर उत्त देखो यनि कौन सा हो जाएगा वह नदी के किनारे क्या कर रही थी खेल रही थी और नदी में गिर गई कबूतर ने चिंटी को बचाने के लिए क्या किया तो बताओ क्या किया कबूतर ने चिंटी को बचाने के लिए एक पत्ती फेंकी यानि क्या फेंकी एक पत्ती फेंकी तो पहला उपसन उतर हो जाएगा अपना कहनी का सार क्या है यानि कबूतर अच्छे मितर नहीं होते अपने मितर के सदेव काम आना चाहिए चिंटिया अच्छी तेराख है अपने मितर को डूबने देना चाहिए तो हमेशा ही अपने मितर के साथ सदेव क्या करना चाहिए उसके काम आना चाहिए इस तरीके से आपको क्या करना इसका उतर देना है I hope कि आपको अच्छे से समझ में आई होगी अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पली चैनल को सब्सक्राइब करें यह आपका योगात्मक जो आंकलन है यह आपकी अभ्यास के लिए था इसी तरीके इसी पैटर्न के उपर आपको वो पेपर मिलेंगे